अगर एक जर्नलिस्ट सिक्योरिटी के हक में कोई स्टोरी फाइल करता है तो उसे जर्नलिस्ट करार दिया जाता है, लेकिन अगर वही जर्नलिस्ट किसी स्टोरी का दूसरा पहलू पेश करते हैं तो उन्हें टेररिस्ट करार दिया जाता है। मैं बात कर रही हूँ Asif sultan की, जिनकी फॉल्स फ्रेमिंग की गई थी और तकरीबन दो साल पहले उनके ऊपर कुछ सीरियस एलिगेशंस लगाए गए थे, जिसमें ये बताया गया था कि Asif sultan जो है उनके लिंक्स है कुछ टेररिस्ट्स के साथ। तो ये फॉल्स फ्रेमिंग तब स्टार्ट हुई जब Asif sultan ने एक मैगजीन जो Srinagar से शाया होती है Kashmir Narrator के नाम से, उसके साथ Asif जो है वाबस्ता थे और उन्होंने उस magazine के लिए एक स्टोरी की थी और वो स्टोरी उन्होंने top Hizbul Mujahideen commander Burhan Wani पे फाइल की थी और उसमें उन्होंने बुरहान वानी को लेके क्या लोगों में एस्पिरेशंस रही है उस चीज़ पे जो है उन्होंने स्टोरी फाइल की थी। और जब वो स्टोरी पब्लिश हुई तो उसके अगले दिन उनको पुलिस की तरफ से काफ़ी कॉल्स आते थे, उनके ऑफिस का जो ईमेल आईडी है, ऑफिशियल ईमेल आईडी, उस पर कुछ ईमेल्स आते हैं सिक्योरिटी की तरफ से। और अगले दिन सत्ताईस अगस्त 2018 को उनके घर पे बिना किसी सर्च वारंट के पुलिस की रेड होती है और तकरीबन 50 से 60 सिक्योरिटी पर्सन्स उनके घर पे घिराव करते हैं और वहाँ पे उनका लैपटॉप, उनका मोबाइल, उनके कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट जब्त किए जाते हैं। इस हादसे को हुए तकरीबन दो साल से ज़्यादा वक्त गुजर गया है और अभी तक उनके पेरेंट्स जो है, उनके घर वाले लीगैलिटीज़ और फॉर्मेलिटीज़ में जुड़े हुए हैं और पुलिस ने कोई भी ऐसा प्रूफ उनको नहीं मिला है कि Asif जो है उनके कुछ लिंक्स militants के साथ है, लेकिन अभी भी उनको डिटेन किया गया है, जेल में अभी बंद किया गया है। Asif पे कुछ ऐसे इल्ज़ामात भी सादिर किए गए हैं कि Asif जो है वो खाली कॉन्फ्लिक्ट reporting करते हैं और उनसे ऐसे सवालात भी सिक्योरिटी की तरफ से पूछे गए थे कि Asif क्यों कॉन्फ्लिक्ट को ही एज अ बीट चलाते हैं, क्यों उस पर ही वो काम करते हैं और उन्होंने अभी तक क्यों डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स या developmental stories पे काम नहीं किया है। लेकिन ये एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम है उनके ऊपर और ये एक साजिश है Asif को डिफेम करने की, क्योंकि Asif sultan पहले ऐसे जर्नलिस्ट है जिन्होंने एक local magazine में एक आर्मी पर्सनल को प्रोफाइल किया था। मैं बात कर रही हूँ कर्नल पुरुषोत्तम की, जिनकी मौत एक जर्नलिस्ट को एक सुसाइड अटैक में बचाते हुए हुई थी और उन्होंने जो उनके ऊपर एक प्रोफाइल किया था और वो एक Srinagar के magazine में वो प्रोफाइल शाया हुआ था। हालांकि इस चीज़ से इस चीज़ का तो खुलासा होता है कि Asif जो है बायस जर्नलिस्ट नहीं थे और वो अपने काम के इथिक्स जो थे उनके, उनको लेके काफ़ी सीरियस थे। अभी के टाइम पे Kashmir में अगर बात करें तो Kashmir में जर्नलिस्ट को arrest करना या क्वेश्चनिंग के लिए बुलाना एक रूटीन बन गया है और काफ़ी बार सिक्योरिटी और अगर सेंटर की बात करें या अभी का जो सिस्टम है अक्रॉस द कंट्री, तो उनकी तरफ से जो है ऐसी कोशिश हो रही है कि journalism को सप्रेस किया जाए और वो journalism को एक सरकारी डिपार्टमेंट की तरह ऑपरेट करना चाहते हैं। इस बात को तकरीबन दो साल से ज़्यादा वक्त हुआ है और तब से लेकर अभी तक Asif sultan की जो फैमिली है और उनकी दो साल की बच्ची अभी तक अपनी ज़िंदगी Asif के इंतज़ार में गुजार रही है। The core Indian के लिए yasmeen khan।